आज की दुनिया में मोबाइल एक एसी टेक्नोलोजी है जो हमारे हर वक्त हर समय हमारे पास में रहता है और किसी भी इंसान से हम जहां कहीं के बेट हैं वहां से बहुत ही आसानी से उसे संप्रक डारेक्ट संप्रक कर सकते हैं और बज़े में या आज की जो जन्रेशन है उसने उसी फॉन के अंदर कुछ बदलाव करके उसको स्मार्ट फॉन बना दिया है तो मोबाइल तो स्मार्ट बन चुका है लेकिन हम लोग आज भी है मोबा हो चुके हैं लेकिन हम लोग उस जन्रेशन के शाफ से इसमार्ट नहीं होई हैं जो मोबाइल में प्रोब्लम आती है हम उसको खुद सॉल्व नहीं कर तो आज मने कुछ ऐसी प्रोब्लम के बारे में बात करने वाला हूं जैसे आपके mobile में pattern log हो जाता है या password log हो जाता है तो उसे आप खोलते हो या मालों reset करते हो phone को तो आपके जितने भी data है जो भी आपके personal data होते हैं फोटो अगेरा होते हैं जो भी xyz जो भी आपके personal data होते हैं उनको आप वापस बाना चाहते हो लेकिन आप उन्हें lost कर देते हो खोद देते हो तो माज आपको एक ऐसी trick बताने वाला हूँ कि आप अपने phone के password या pattern भूल जाओ उसके बाद में भी आप अपने phone को बहुत ही आसानी से अपने screen का जो log है या pin password log है उसको हटा सकते हो और आपके data भी lose नहीं होंगे तो आज इसी topic के बारे में बात करने वाल है तो दोस्तों मैं सत्यपाल सर्मा टेकनिकल दोस्त इंडिया की channel में आपका स्वागत करता हूं तो चलिए आज का topic है वो start करते हैं कि mobile को reset किये बिना mobile का जो log है वो कैसे तोड़ा जाता है तो फीडियो को अंत तक देखें यह आपको जानना है कि mobile का जो password है आप इना आप लोस्त हो जाएंगे तो आप उन डाटा को लोस्त नहीं करना चाहते तो वीडियो को अंत तक देखें और आप बहुत ही simple easy तरीके से अपने phone के password को तोड़ सकते हो या pattern को तोड़ सकते हो और डाटा भी आपके बिल्कुल भी लियूज नहीं होंगे तो वीडियो को अंत तक देखें बीच में escape नहीं करें step by step आप देखोगे तो आप बहुत easy तरीके से यह घर पे भी problem है वह आप fix कर पाऊगे तो चलिए शुरू करते हैं तो उसके लिए दोस्तों simply आपको wondershare doctor fund नाम से एक application है वो अपने अंदर installation करना है और उसका link मैं आपको नीचे देदूँगा जिसे आप बहुत ही आसानी से जाके आप अपने PC याफ computer के अंदर डाउनलोड कर सकते हो तो आप सिम सबसे पहले आपको क्या करना है इसको open करना open करने में जितना time ले ज्यादा time तो नहीं लेगा थोड़ा वो time लेगा दस या पन सेकेंड के अंदर ये open हो जाएगा open होने के बाद में आपके सामने कुछ interface आएगा आप इसके अंदर अपने phone के अंदर data recovery कर सकते हो और system repair कर सकते हो ये सारा backup वगेरा सब आप देख रहे होंगे लेकिन हम लोग main screen की बात करेंगे screen unlock remove की बारे में बात करेंगे आपका जो pin है या screen lock में pattern लग गया है उसको कैसे हटाएंगे तो यहाँ पर आपको simply click करना है जैसे आप click करोगे click करने के बाद में आपको यहाँ पर option मांग रहा है कि आप जो screen lock है वो आप किसमे कर रहे हो अंदर फोन के अंदर कर रहे हो या iPhone है या iPhone की ID है वो हटाना चाहते हो तो सबसे पहले आपको जो भी option select करना है जैसे मेरा android phone है तो यहाँ पर दे रहा है प्लीज connected your device to PC तो आपको अपने phone को simply इसके अंदर connected करना है जैसे मैं अपने phone को इसके अंदर connect कर रहा हूँ जैसे आप connect करोगे तो इसके अंदर आपका phone है वो यहाँ पर connectivity दिखाएगा तो जैसे यह पुरा complete हो जाएगा उसके बाद आगे का क्या process है वो भी मैं आपको step by step बताने वाला हूँ connect हो जाए connect होने के बाद क्या होगा वो भी आपको बता देता हूँ और यह 100% work करता है दोस्तों जैसे ही आप screen lock remove button पर click करोगे वैसे ही आपके सामने एक window खुलेगा जहां आपको start button पर click करना है जैसे आपको एक click दे दूँगा जिसे आप देख लेना start button पर click करना है आपको उसके सामने एक message आएगा आप अपना phone connected करोगे connected करने के बाद में जैसे ही आप में computer में connect करोगे तो फिर software से connectivity शुरू हो जाएगी और next में screen में आपका mobile का brand device जो mobile का नाम और device का model जो आपको mobile के पिछे साइड में एक sticker से चिपकावा मिल जाएगा और नहीं मिलेगा तो box प पर क्या करना है फिल करना है और फिल करने के बाद में भरना है उसमें भरने के बाद में आपको next पर click कर दीजिए जैसे ही आप दोस्तों next पर click करोगे click करते हैं आपके सामने एक नया box को लेगा और जहां पर आपको confirm type करना है confirm type करके फिर आप वहाँ पर next बटन पर click कर दी तो friends अब software के अंदर जो तो friends अब software के according आपको mobile का software का एक system होता है कि उसके अंदर आपको अपने mobile को ओफ करना होगा ध्यान रहे केबल नहीं निकालना है ओफ करना है ओफ करने के बाद तुरेंट ओन करना है on करते समय एक तो power button on plus volume down button और home button तीनो साथ में दबाने है जिससे आपके mobile में doctor fund का unlock code package डाउनलोड हो सके और फिर next पे click कर देना है ध्यान रहे नेट है वो चालू होना चाहिए आपके computer के अंदर अब आपके computer में software recover package डाउनलोड हो रहा है अब आपके screen पर live अपने mobile के अंदर भी देख सकते हो और mobile record package डाउनलोड पूरा होने के बाद में आपके screen पर remove password complete करके एक message होगा आपके mobile से password निकल निकल चुका है और वो बिना data गवाए अब अपने mobile phone को start करके देखिए और अपने mobile का password है वो remove हो चुका है तो दोस्तों इस तरह से आप अपने Android मोबाइल में बहुत ही आसानी से pin lock, pattern lock, face lock, जो भी आपका finger lock सब लगाया हुआ है वो बहुत ही आसानी से और बहुत ही simple तरीके से आप उन्हें हटा सकते हो तो friends आप इस तरह अपने mobile का pattern lock या pin lock बहुत ही आसानी से तोड़ सकते हो उमीद है आपको वीडियो देख के समझ में आ गया कोई doubt है या कोई pattern lock नहीं तूट रहा है आपने अपने software install कर लिया फिर यदि किसी परकार का कोई भी doubt है तो doubt clear करने के लिए आप अपने comment box में अपना doubt लिखे और मैं उसका reply जरूर दूंगा तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही तब तक के लिए मिलते है नेक्स्ट जरूर करिएगा जाते समय में आपको विशेश बात बता दूँ यदि आप अपने PC के अंदर या laptop के अंदर यह software यूज़ कर रहे हो अपने mobile का पीन या pattern तोडने के लिए तो विशेश बात का ध्यान रखना आपके PC है या laptop है उसके इंटरनेट चलना बहुत जरूरी है व काम करोगे काम ही नहीं कर रहा फिर वीडियो को में आप कुछ कॉमेंट लिखोगे तो सबसे पहले नेट जरूरी है यह जान रख लेना और यह premium software है ठीक है